हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे electrician and wireman trade को लेके। जो भी स्टूडेंट cits में एडमिशन लेना चाहता है 2024 में, अगर आपकी ट्रेड electrician एंड वायरमैन है तो ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। क्यों बेसिकली इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपकी ट्रेड electrician, इसमें कॉलेज कहाँ कहाँ पर है, वहाँ पर सीटों की संख्या कितनी है, और जो कट ऑफ है, कट ऑफ प्रेशर में क्या कट ऑफ रहा, क्या आपका सेफ स्कोर आपको चाहिए जिससे आपका कॉलेज मिल जाए आसानी से, गवर्नमेंट कॉलेज, बेस्ट कॉलेज कौन सा electrician ट्रेड के लिए, और जो आपका cits एंट्रेंस एग्जाम होगा उसका पैटर्न क्या रहेगा, आप cits एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कैसे कर सकते हो, इन सभी को लेकर हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो देखिए दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate way to right. जैसे आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। दूसरा, electrician ट्रेड वाले स्टूडेंट के लिए टेलीग्राम चैनल है, उन्हें टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate C I T S electrician. जैसे वो सर्च करेंगे cits electrician 2023-24 के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर उनको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अब देखिए यहाँ पर electrician and wireman trade college list. सबसे पहले हम बात करेंगे nsti कॉलेज की। nsti कॉलेज बेसिकली जो सेंट्रल गवर्नमेंट के कॉलेज होते हैं वो है। तो यहाँ पर आपका जो पहला कॉलेज है वो है nsti W Indore. यहाँ पर आपकी 25 सीटें हैं। देखिए डब्लू का मतलब मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। यहाँ पर डब्लू का मतलब होता है वुमेन, यानी ये कॉलेज ओनली फॉर गर्ल्स, केवल लड़कियों के लिए कॉलेज है। दूसरा कॉलेज आपका nsti वडोदरा है। nsti वडोदरा में आपकी 50 सीट। nsti वी हैदराबाद में आपकी 100 सीटें हैं। देखिए वी का मतलब यहाँ पर विद्यानगर से है, जो आपकी electrician ट्रेड है nsti के हैदराबाद के विद्यानगर कैंपस में है, ठीक है। nsti बंगलुरु में आपकी 50 सीट है। nsti भुवनेश्वर में आपकी 25 सीट है। nsti कालीकट में आपकी 25 सीटें हैं और आपका जो nsti चेन्नई है यहाँ पर आपकी 75 सीटें हैं। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट जो कॉलेज है आपका nsti देहरादून, यहाँ पर 100 सीटें हैं। nsti हल्द्वानी में आपकी 50 सीट है। nsti हावड़ा में भी आपकी 50 सीट है। मैं आपको बता दूं जो हल्द्वानी में electrician ट्रेड स्टार्ट हुई है पिछले साल से स्टार्ट हुई है, ठीक है। nsti जोधपुर में आपकी 50 सीट है। nsti कानपुर में 100 सीटें हैं। और nsti कानपुर खासकर जो नॉर्थ के कॉलेज है उनकी मेरिट जो कट ऑफ है वो काफ़ी आई जाती है, इस बात का भी ध्यान रखना। nsti लुधियाना में 75 सीटें हैं। nsti मुंबई में आपकी 100 सीट है। nsti एक्सटेंशन सेंटर मणिपुर यहाँ पर आपकी 25 सीटें हैं, ठीक है।
अगर मैं nsti कॉलेज की फ़ीस की बात करूँ, लगभग ये मान के चलो तीन हज़ार रुपये में आपका जो हॉस्टल है, जो कॉलेज फ़ीस है, वो सारी चीज़ें हो जाएगी तीन हज़ार से कम में ही। अब बात कर लेते हैं कि भाई CITS entrance exam की तैयारी कैसे करें। देखिए, अगर आप CITS entrance exam की तैयारी अच्छे से करना चाहते हो तो आप हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली इस व्हाट्सअप नंबर पे कॉन्टैक्ट करना है। अब बात कर लेते हैं कि भाई इस मेंबरशिप में आपको क्या-क्या मिलेगा। यहाँ पर देखिए CITS entrance exam membership, इसमें बेसिकली जो आपके ट्रेड थ्योरी क्वेश्चंस की पीडीएफ रहेगी, दूसरा आपके ट्रेड टेस्ट, तीसरा नॉन टैग क्वेश्चंस पीडीएफ जो प्रेशर पेपर में क्वेश्चंस आए हैं उसकी पीडीएफ रहेगी, चौथा काउंसलिंग पर्सनल गाइडेंस, जब आपका रिजल्ट आ जाता है CITS entrance exam का उसके बाद काउंसलिंग होगी, उस टाइम पर आपको प्रॉपर गाइड किया जाएगा जिससे आपको आसानी से कॉलेज मिल जाए, कोई प्रॉब्लम ना हो। कहने का मतलब ये है, ये मेंबरशिप आपके लिए हेल्पफुल रहेगी CITS entrance exam की तैयारी से लेकर फाइनल एडमिशन होने तक। तो जो भी स्टूडेंट लेना चाहता है वो सिंपली व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकता है। अब बात कर लेते हैं गवर्नमेंट itot ओल्ड। यहाँ पर जो पुराने वाले गवर्नमेंट itot है, तो पहला itot है आपका भोपाल गवर्नमेंट itot, यहाँ पर आपकी हंड्रेड सीटें हैं। लखनऊ गवर्नमेंट itot, यहाँ पर भी आपकी हंड्रेड सीटें हैं। बीजू पटनायक गवर्नमेंट itot, यहाँ पर आपकी फिफ्टी सीट है। और गवर्नमेंट itot कर्नाटका, यहाँ पर आपकी फिफ्टी सीट है। ठीक है, अब itot की अगर मैं बात करूँ, ध्यान रखना जो गवर्नमेंट itot है उनकी fees state to state vary करती है। जैसे भोपाल गवर्नमेंट itot की फ़ीस लगभग तीस हज़ार रुपये के आसपास है और जो आपका लखनऊ गवर्नमेंट itot है इसकी फ़ीस चार या पाँच हज़ार रुपये के आसपास है। ठीक है, जैसे मैं राजस्थान वाले itot की बात करूँ गवर्नमेंट itot की, उनकी फ़ीस लगभग चार हज़ार रुपये के आसपास है। और जो आपके हिमाचल में N S T I government itot है उनकी फ़ीस तीस हज़ार से ऊपर है। जो पंजाब में itot है उनकी फ़ीस भी लगभग चार या पाँच हज़ार रुपये के आसपास है। और जो आपके जम्मू एंड कश्मीर में itot है उनकी फ़ीस भी कम ही है। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं गवर्नमेंट itot न्यू वाले जो पिछले दो सेशन से स्टार्ट हुए हैं। तो पहला आपका गवर्नमेंट itot मंडी जो हिमाचल में ट्वेंटी फाइव सीटें हैं। गवर्नमेंट itot अनंतनाग यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है जो जम्मू एंड कश्मीर में है। तीसरा है government itot new Gajuwaka Visakhapatnam twenty five seat है। गवर्नमेंट itot बॉयज वारंगल ट्वेंटी फाइव सीटें हैं। गवर्नमेंट itot माना यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot चेलबासा यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है, ये आपका झारखंड में है। गवर्नमेंट itot विश्रामगंज यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है जो त्रिपुरा में है। और ये माना शायद छत्तीसगढ़ में कॉलेज है आपका। और ध्यान रखना जितने गवर्नमेंट itot है न्यू वाले यहाँ पर हॉस्टल की फैसिलिटी नहीं है, इस बात का भी ध्यान रखना।
अब यहाँ पर देखिए आठवें नंबर पर जो आपका model itot Hosur road Bangalore है, यहाँ पर आपकी फिफ्टी सीट है। गवर्नमेंट itot अजमेर, अब ये राजस्थान वाले कॉलेज स्टार्ट हो गए, यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot बांसवाड़ा में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot बाड़मेर में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot भीलवाड़ा में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot बीकानेर में ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट iti दौसा में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot धौलपुर में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। ठीक है, फीस को लेकर मैंने आपको पहले ही बता दिया क्या फीस रहेगी। अब यहाँ पर नेक्स्ट कॉलेज देखिए, गवर्नमेंट itot हनुमानगढ़ ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot जयपुर में फिफ्टी सीट है। गवर्नमेंट itot झालावाड़ में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot जोधपुर में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot कोटा में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot जो नागौर है उसमें भी आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट iti सवाई माधोपुर में ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot सीकर में आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट कॉलेज है गवर्नमेंट itot टोंक, यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट itot उदयपुर, यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। ठीक है, अब गवर्नमेंट iti कटक जो आपका उड़ीसा में है, यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव सीट है। गवर्नमेंट iti बालासोर, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव सीट है, ये भी उड़ीसा में है। ठीक है, ये कुछ आपके कॉलेज थे। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं भाई Qualification क्या रहेगी, कौन अप्लाई कर पाएगा, जो CITS entrance exam जो रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म आएगी कौन उसको भर सकता है। अगर आपने डिग्री या डिप्लोमा कर रखा है इलेक्ट्रिकल में या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में तो आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपने iti कर रखी है electrician ट्रेड में या फिर वायरमैन ट्रेड में भी आपने अगर iti कर रखी है तो आप तब भी आप इसके लिए एलिजिबल हो। ठीक है, अब बात कर लेते हैं Cutoff की। तो डियर स्टूडेंट, Cutoff की अगर मैं बात करूँ, अगर पिछली बार सिक्सटी प्लस जिसके मार्क्स थे सभी को कॉलेज मिल गया था, कोई दिक्कत नहीं आई थी। लेकिन खासकर नॉर्थ के कॉलेज की अगर मैं बात करूँगा तो ध्यान रखना, नॉर्थ के जितने भी nsti है या फिर लखनऊ itot, उसकी भी Cutoff काफ़ी आई जाती है। अगर आप सेवेंटी फाइव प्लस मार्क्स लेके आते हो तो आपको अपनी पसंद का कॉलेज आराम से मिल जाएगा, फर्स्ट चॉइस में ही मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक है, तो कोशिश रखो, अच्छे से मेहनत करो, खासकर ध्यान रखना जो Cutoff कम जाती है वो साउथ के जो nsti है, जैसे चेन्नई होगा, कालीकट हो गया, वहाँ पे कम रहेगी। लेकिन जैसे नॉर्थ के है, यहाँ पर आपको मेरिट अच्छी खासी देखने को मिलेगी। ठीक है, अगर आपको अपनी पसंद का कॉलेज चाहिए, माने चलो कोई कानपुर को टारगेट कर रहा है, ठीक है, तो उसको सेवेंटी फाइव के अराउंड मार्क्स लेके आने पड़ेंगे, उसको आराम से कॉलेज मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर कोई देहरादून को टारगेट कर रहा है तब भी इतने मार्क्स आपको लेके आने पड़ेंगे। ये आपके लिए बिल्कुल सेफ स्कोर है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब बात कर लेते हैं बेस्ट कॉलेज। बेस्ट कॉलेज को लेकर मैं सिर्फ एक ही बात बोलता हूँ, जो भी आपके नियरेस्ट nsti है वो ही आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। कोई भी आपको nsti मिल जाए जो आपके घर के पास हो, वही आपके लिए बेस्ट है।
आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं CITS entrance exam के पैटर्न को लेके। तो यहाँ पर देखिए जो आपका एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न है उसमें बेसिकली आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे। हंड्रेड क्वेश्चन में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आपके ट्रेड थ्योरी से और ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपके नॉन टेक पोर्शन से यानी मैथ और रीजनिंग से रहेंगे। ठीक है, ये आपका कुछ एग्जाम पैटर्न रहने वाला है। और जो सिलेबस है वो iti का ही सिलेबस रहता है, इस बात का भी ध्यान रखना। अब देखिए कंपटीशन तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अगर आप CITS entrance exam की तैयारी अपनी अच्छे से करना चाहते हो तो आप हमारी मेंबरशिप ले सकते हो। मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, सिंपली इस व्हाट्सअप नंबर पे कॉन्टैक्ट करना है, seven nine zero six eight zero six seven two one. ठीक है, तो इस वीडियो में इतने। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह गया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।